तो नमस्कार साथियों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सब लोग अपने चैनल के ऊपर। देखिए आज की वीडियो थोड़ी सी यूनिक है। यहाँ पर रिसेंटली जिन बच्चों ने navy AA और एसएसआर का एग्जामिनेशन दिया था उनके लिए थोड़ी सी सैड न्यूज़ है। यहाँ पर काफ़ी टाइम से न्यूज़ में चर्चा चल रही है कि navy AA और एसएसआर का जो एग्जामिनेशन है, जो INET test Indian Navy online conduct कराती है सेलर्स की भर्ती के लिए, वो लीक हो गया था। या फिर कुछ लोगों ने वीडियो भी यूट्यूब पर डाली, कुछ न्यूज़ भी आई कि वो एग्जामिनेशन जो है हैक करवाया गया था हैकर्स के थ्रू, ठीक है। तो being from a computer science background, computer science engineer हूँ मैं, तो आपको एग्जैक्ट चीज़ यहाँ पर बताऊंगा कि हुआ क्या था। पहले तो ये क्लियर आप दिमाग में अपने एक गाइडेंस ज़रूर रखना कि पेपर लीक नहीं हुआ है, हैक नहीं हुआ है, एक छोटी सी गलती की वजह से ये चीज़ हो पाई है। कहाँ कहाँ हुआ है पहले इसके बारे में जान लेते हैं। हरियाणा के कुछ एरियाज में, राजस्थान में ये चीज़ और गुजरात, ठीक है, तीन जगह पर ये प्रॉब्लम हमें देखने को मिली है। अब फ्लॉ कहाँ पर आता है इसके बारे में बात करते हैं। देखिए, और काफ़ी जिनसे ये X group and XY का जो पेपर होता है एयरफोर्स का, उसके रिलेटेड भी इसके बारे में बताया जाता है कि पेपर हर बार लीक हो जाता है, कुछ ना कुछ गड़बड़ हो जाती है। तो इसका मैं फ्लो बताता हूँ कहाँ पर है। देखिए, फ्लॉ यहाँ है कि जब भी कोई ऑर्गेनाइजेशन कोई एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाती है स्पेसिफिकली ऑनलाइन, जैसे एफकैट है, एफकैट ऑनलाइन होता है, आपको पता है इंडियन एयरफोर्स कंडक्ट करवाती है, उसका ठेका किसके पास है? वो सीडेक के पास है। सीडेक एक सॉफ्टवेयर कंपनी है, ठीक है, जो वेब एप्लीकेशन डेवलप करती है, जिसके ऊपर हम लोग अपना एग्जामिनेशन लिखते हैं। जो MCQ type based paper होता है ना, वो सीडेक कंडक्ट करवाती है एफकैट के लिए। ऐसी INET का कोई डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन है, मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा, मुझे ऑर्गेनाइजेशन का नाम पता है जिसने कंडक्ट करवाया, बट नाम मैं नहीं मेंशन करूंगा। उनको ठेके पर वो चीज़ दी गई कि आप लोग हमारे स्टूडेंट्स के लिए पेपर कंडक्ट करवाएंगे, हमारे एस्पिरेंट्स के लिए, navy AA और एसएसआर का, ठीक है। अब हुआ क्या, वो जो ऑर्गेनाइजेशन थी, जो प्राइवेट फर्म थी, जिसको ठेके पर ये इंडियन नेवी ने कॉन्ट्रैक्ट दिया एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाने का, उनके जो वेब डेवलपर्स थे उनसे एक मिस्टेक हो गई। देखिए होता क्या है, जब भी आप ऑनलाइन पेपर लिखने बैठते हैं तो आईपी एड्रेसेस उन्हें ब्लॉक करने चाहिए, क्योंकि आपने एक वेब डेवलपमेंट कर दी, एक वेब एप्लीकेशन कंपनी ने डिजाइन करके दे दी ऑर्गेनाइजेशन को कि ये आप लोड करेंगे पीसी के ऊपर, आपका टेस्ट चल जाएगा, ठीक है, कोई नई विंडो नहीं ओपन हो पाएगी, ठीक है, कुछ और चीज़ ओपन नहीं हो पाएगी कंप्यूटर के ऊपर जब तक एंड टेस्ट नहीं होता, ठीक है, या फिर गलती से अगर पावर ऑफ हो जाता है तो वही जगह से वहां से स्टार्ट हो जाएगा आपका टेस्ट। ये कंप्लीट गाइडेंस होती है, ठीक है। बट गलती कहां पर हुई, आईपी एड्रेसेस उन्होंने ब्लॉक नहीं किए फॉरेन कंप्यूटर्स के लिए। कंप्यूटर लैंग्वेज में जो बाहर का कंप्यूटर होता है उन्हें फॉरेन कंप्यूटर्स कहते हैं। तो हुआ क्या, कोई एक बच्चा वहां पर हर यूनिट से, हर एग्जामिनेशन सेंटर में कोई मोबाइल फोन ले गया या फिर कोई ऐसा मीडियम ले गया जिससे वो आईडी पासवर्ड दूसरे यूजर का डिलीवर कर पाया उन्हें, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया, यूजर आईडी और पासवर्ड ले लिया और बाहर बैठकर या खेतों में बैठकर अपना पेपर दे दिया उन्होंने, ठीक है, क्योंकि आईपी एड्रेसेस ब्लॉक नहीं थे। आईपी एड्रेस हर एक पीसी का डिफरेंट है, तो लैब्स में सपोज 100 पीसीज हैं, 100 कंप्यूटर्स हैं, तो 100 आईपी एड्रेसेस होने चाहिए थे ना जिसके ऊपर पेपर कंडक्ट होना चाहिए था। पर गलती उनसे ये हुई कि बाहर वाले फॉरेन कंप्यूटर्स का उन्होंने ब्लॉक नहीं किया, उन्होंने अलाउ कर दिया, तो ये मिस्टेक वहां पर हुई। कोई हैकिंग सिस्टम इसमें नहीं लगा, सिंपली उन्होंने बाहर बैठकर लॉगिन कर लिया। अब एक सबसे बड़ी मिस्टेक यहां पर है कि बच्चा अगर जो मोबाइल फोन लेके गया अंदर, उसको ये पहले चीज पता थी, ठीक है ना, तो ये लीक जो हुआ ये ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से हुआ जिसको इंडियन नेवी ने ठेके पे दिया था पेपर, ठीक है। तो अब मुसीबत आप लोगों की ये है कि इन स्टेट्स में पेपर 99% चांसेस है कि दोबारा कंडक्ट करवाया जाएगा, दोबारा ऑल ओवर इंडिया दोबारा नहीं होगा पेपर। जिस स्टेट्स में ये चीज हुई है इसकी इन्वेस्टिगेशन अभी जारी है, ठीक है, और उम्मीद करते हैं इंडियन नेवी कुछ स्ट्रिक्ट एक्शन लेगी। बट आपने अब क्या करना है, वीडियो को शेयर उन स्टूडेंट्स के साथ कर देना है, अपने फेलो एस्पिरेंट्स के साथ कर देना है जो navy AA के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, पेपर दे चुके हैं या एस्पिरेंट्स है देना चाहते हैं। और अगर आपको लगता है कि पेपर देते हुए अगली बार भी अगर कोई ऐसी गलती हो, ठीक है, तो आपको इमीडिएटली पता लग जाएगा, क्योंकि मैंने आपको बता दिया आईपी एड्रेसेस बाहर बैठ के पेपर खोलना इंपॉसिबल है। अगर आईपी एड्रेसेस ब्लॉक है तो कोई नहीं खोल सकता। और हैकिंग अगर करनी ही होती, जो लोग ये बातें फैला रहे हैं कि हैकिंग हुई है, ये हुआ है, हैकिंग वैकिंग कुछ नहीं हुई है। हैकिंग करना ही होगा यार तो navy AA का पेपर थोड़ी कोई हैकिंग करेगा, ठीक है ना। लोग आईआईटी जेई का करेंगे जहां उन्हें ज्यादा पैसे मिलेंगे हैकर्स को, वो ये पेपर क्यों हैक करेंगे आप मुझे बताइए। तो फ्लॉ जो था वो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन पे आना चाहिए जिन्होंने ये गलती की थी। और ये इंपॉर्टेंट मुद्दा बहुत ज्यादा है क्योंकि आपके करियर बिल्डिंग एग्जामिनेशन है ये, समझ सकते हो बच्चे 6-6 महीने मेहनत करते हैं इस एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है, क्योंकि उन्हें लगता है जिनकी इंग्लिश वीक है, जिनकी कम्युनिकेशन वीक है, वो एनडीए नहीं क्लियर कर सकते। ऐसा नहीं है कि उनकी रिटर्न एबिलिटी अच्छी नहीं है, ठीक है, बट उनसे वो ssb का झांका जो है वो खुलता नहीं है वहां पर, ठीक है। तो उनके लिए क्या ऑप्शन बचा, ग्रुप x and y बचा या navy AA बचा। अब इसके अंदर भी करप्शन होगी, इसके अंदर भी ये चीजें होगी, तो बच्चा आगे कैसे बढ़ेगा? आप लोग जो मेहनत कर रहे हैं या हम लोग जो मेहनत करवा रहे हैं आप लोगों को, उसका बेनिफिट कहाँ है? फिर तो वही बच्चा ठीक है ना जिसने एक बार रिस्क लेके मोबाइल लेके अंदर भेज दिया अपने दोस्त को और पासवर्ड निकलवा लिया और पेपर दे दिया, वही ठीक रह गया, आप और मैं तो गधे रह गए, ठीक है। तो ये चीज अपने दिमाग में रखना, हैकिंग वैकिंग कुछ नहीं हुई है, ये चीज हुई है एग्जैक्टली। तो जो अब आपको बोले आप उसको ये वीडियो दिखा देना, एग्जैक्ट क्राइटेरिया ऐसे था ये सब होने का, ठीक है बच्चे। तो उम्मीद करता हूं आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। और जो लोग अपनी प्रिपरेशन कर रहे हैं एनडीए एग्जामिनेशन के लिए, उनके रजिस्ट्रेशन लिंक जो ssb जो कोर्स होता है अनअकैडमी के ऊपर मेरे लाइव क्लासेस चलती है, स्पेशल क्लासेस, वो नेक्स्ट 5 क्लासेस का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जाके आप उसके ऊपर रजिस्टर जरूर कर लेना, ठीक है। और लाइव क्लासेस लगती है, स्पेशल क्लासेस है और फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है बच्चे। तो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।